नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक नए वीडियो में। दोस्तों आज के इस वीडियो में अगर एक ही क्वेश्चन में bhinn ka Jod, bhinn ka Ghatav, bhinn ka Guna और bhinn ka Bhag भी दिया रहे तो इस तरह के क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करते हैं, आसान से आसान तरीका क्या है ना, आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे। और इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपसे वादा करता हूं कि इस तरह के किसी भी क्वेश्चन को आप काफ़ी आसान तरीका से बिल्कुल ही इजीली सॉल्व कर सकेंगे, क्योंकि इस वीडियो में बिल्कुल ही बेसिक से, बिल्कुल ही जीरो लेवल से आपको काफ़ी आसान तरीका बताने का प्रयास किया जाएगा। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक देखना है, समझना है, उसके बाद इसको बिल्कुल ही आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो देखिए हमारा क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है देखिए यहाँ पर क्या है, चार बाटा में क्या है तीन। ये चार बटा तीन क्या है, तो ये चार बटा तीन जो है ना एक भिन्न है। भिन्न क्यों है, क्योंकि भिन्न का रूप होता है पी बटा क्यू, यानी कोई भी संख्या बाटा में रहता है ना तो उसको पी बटा क्यू के रूप में हम देख सकते हैं, तो वह जो है हमारा भिन्न होता है, चूँकि भिन्न का रूप होता है पी बटा क्यू। और जब कोई भी संख्या पी बटा क्यू के रूप में है तो इस बाटा के ऊपर वाला जो नंबर है ना इसको अंश बोलते हैं। चूँकि भिन्न है तो भिन्न में बाटा के ऊपर वाला नंबर अंश हो जाएगा और इस बाटा के नीचे वाला नंबर हर हो जाएगा, यानी अंश का मान चार है, यहाँ पर हर का मान क्या है तीन है। ठीक उसी तरीका से इस पहले भिन्न में जोड़ना है दूसरा भिन्न दो बटे पाँच, इसमें अंश का मान दो है, हर का मान पाँच है, और फिर इसी में से घटाना है एक तीसरा भिन्न तीन बटा दस, फिर इसी में गुना भी करना है एक चौथा भिन्न पाँच बटा बारह, फिर इसमें भाग भी करना है एक पांचवा भिन्न दस बटा तीन से। तो ये कैसे होगा एक साथ, आसान विधि क्या है देखिए, जब भी एक ही क्वेश्चन हो और उसमें दो या दो से अधिक चिन्ह हो, जैसे ये जो क्वेश्चन है ना इसमें देखिए एक जोड़ का चिन्ह है, एक घटाव का चिन्ह है, एक गुना का चिन्ह है और एक भाग का भी चिन्ह है, यानी यहाँ पर क्या है एक दो तीन चार चिन्ह दिया गया है। तो मेरे दोस्त जब भी एक ही क्वेश्चन में इस तरह का कंडीशन दिखे, यानी एक ही क्वेश्चन हो और उसमें दो या दो से अधिक चिन्ह हो, तो इस कंडीशन में हम बोडमास के नियम का यूज करते हैं, यानी बोडमास रूल का यूज करते हैं। बोडमास रूल क्या कहता है कि अगर एक ही क्वेश्चन में आपको दो या दो से अधिक चिन्ह दिया रहे तो उस कंडीशन में सबसे पहले देखिए यहाँ पर क्या है, भाग है, गुना है, घटाव है, जोड़ है। तो सबसे पहला काम कि आपको भाग को सॉल्व करना है बोडमास नियम का यूज करते हुए। यानी बोडमास नियम कहता है कि आपको भाग को सॉल्व करना है, इसके बाद आपको गुणा को सॉल्व करना है, इसके बाद आपको जोड़ को सॉल्व करना है और अंत में घटाव को सॉल्व करना होता है। ये होता है बोडमास का नियम। लेकिन आप थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, जोड़ और घटाव अगर ये दोनों सिर्फ रहे ना तो इसको हम एक साथ भी सॉल्व कर सकते हैं और जोड़ने और घटाने की प्रक्रिया कर सकते हैं। इसमें कोई भी बोडमास रूल यूज नहीं होता है, सिर्फ जोड़ और घटाव रहे तो। लेकिन इसके अलावा Guna Bhag या कोई भी रहे तो वहाँ पर प्रॉपर बोडमास नियम का यूज हमको करना है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, इस भाग को सॉल्व करना है। तो देखिए करना क्या है, इस भाग चिन्ह के पहले क्या है, पाँच बटा बारह है, यहाँ से यहाँ पर भूल जाइए। इस पाँच बटा बारह जो कि पहला भिन्न है, इसमें भाग करना है दूसरा भिन्न दस बटा तीन से। तो ये जो है ना हमारा bhinn ka Bhag है, क्योंकि एक भिन्न में भाग करना है दूसरे भिन्न से। तो भिन्न के भाग को सॉल्व करने के लिए करना क्या होता है, इस भाग चिन्ह के पहले वाला जो भिन्न है ना, इसको ज्यों का त्यों लिखा जाता है। यानी क्या है, पाँच बटा बारह है ना, तो हम यहाँ पर पाँच बटा बारह लिख देंगे। अब देखिए उसके बाद क्या है, भाग का चिन्ह है। तो bhinn ka Bhag सॉल्व करने का नियम होता है कि इस भाग के चिन्ह को आपको गुना में कन्वर्ट कर देना है, यानी जहाँ पर है भाग वहाँ पर हम कर देंगे गुना। लेकिन जैसे भाग के चिन्ह को गुना में कन्वर्ट करने का नियम होता है कि इस भाग चिन्ह के बाद वाला जो भिन्न है ना, ये आपका पलट जाएगा। यानी दस बटा तीन है ना, तो जो बाटा के नीचे तीन है ये आपके बाटा के ऊपर जाएगा, और जो बाटा के ऊपर दस है ना, ये आपके बाटा के यहाँ पर नीचे आ जाएगा। यानी हमने यहाँ पर भिन्न के भाग को थोड़ा सा सॉल्व किया तो यहाँ पर हमारा क्या हो गया, पहले भिन्न का गुना दूसरे भिन्न में, ये हो गया हमारा भिन्न का गुना। यानी भिन्न के भाग को सॉल्व करने के लिए हमको उसको भिन्न का गुना बनाना पड़ता है, समझ रहे हैं ना। यानी भाग को सॉल्व किया, गुना प्राप्त हुआ, अब इसको सॉल्व करेंगे, समझ रहे हैं ना। लेकिन इसको सॉल्व करने से पहले यहाँ पर देखिए क्या है, गुना का चिन्ह है, तो ये गुना का चिन्ह लगाएंगे। यहाँ पर क्या है, तीन बटा दस है तो तीन बटा दस लिखेंगे, माइनस है तो माइनस, दो बटा पाँच है तो दो बटा पाँच लिखेंगे, प्लस है तो प्लस, चार बटा तीन है तो यहाँ पर हम चार बटा तीन लिख देंगे। अब देखिए बोडमास के नियम के अनुसार हमने भाग को सॉल्व कर लिया है, उसके बाद हमको क्या प्राप्त हुआ है, गुना प्राप्त हुआ है। तो देखिए जब भी एक ही क्वेश्चन में, अब आप इसको भूल जाइए, देखिए अब ये हमारा क्वेश्चन हो गया, तो जब भी एक ही क्वेश्चन में गुना का चिन्ह हो, गुना का चिन्ह हो, जोड़ का चिन्ह हो, घटाव का चिन्ह हो, तो सबसे पहले आपको गुना को सॉल्व करना होता है, उसके बाद जोड़ को और अंत में घटाव को। ये बोडमास का नियम कहता है। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, गुना को सॉल्व करना है। देखिए यहाँ पर क्या है, यहाँ से हमारा गुना है, चूँकि देखिए इस भिन्न में गुना करना है इस भिन्न से, और फिर इस भिन्न में गुना करना है आपको इस भिन्न से, तो आपको इतना भूल जाना है और गुना का प्रक्रिया आपको करना है। देखिए ये हमारा क्या है, bhinn ka Guna, जो कि तीन भिन्नों के बीच में एक साथ करना है।
तो जब भी आपको कोई भी भिन्न का गुना दिखे, चाहे वो दो भिन्नों के बीच हो, चाहे वो तीन भिन्नों के बीच हो, चाहे वो चार भिन्नों के बीच हो, तो उसे कोई फर्क नहीं पड़ता है। आपको तरीका क्या यूज करना है, देखिए इसको कटाना पड़ता है। कटाते कैसे हैं, अगर ये संख्याएं ऊपर नीचे कट रहा है ना, तो हम ऊपर नीचे कटा सकते हैं, और नहीं तो इसको कटाने का नियम होता है तिरछा तिरछी। देखिए इस संख्या से आपको इस संख्या को कटाना है, इससे आपको इसको कटाना है। अगर इस संख्या से ये वाला संख्या कट रहा है ना, तो यहाँ से यहाँ भी हम कटा सकते हैं तिरछा तिरछी, क्योंकि क्या है, ये भी गुना में है, ये भी गुना में है, समझ रहे हैं ना। तो यहाँ से यहाँ भी कटा सकते हैं, यहाँ से यहाँ भी कटा सकते हैं, यहाँ से यहाँ और यहाँ से यहाँ, यानी कहीं से कहीं हम तिरछा तिरछी संख्या को कटा सकते हैं। कब, अगर कट रहा है तब। तो चलिए अब कटाने का प्रयास करते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, तीन है और यहाँ पर क्या है, बारह है। तो तीन और बारह कटेगा। क्यों कटेगा? क्योंकि नियम होता है कि जिन दो संख्याओं को कटा रहे हैं, ये दोनों संख्या किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में होना चाहिए, एक के पहाड़ा के अलावा। चूँकि एक के पहाड़ा में तो कोई भी संख्या आ जाएगा, तो एक के अलावा क्या है, दो तीन चार पाँच, यानी किसी भी संख्या के पहाड़ा में तीन और बारह आना चाहिए। तो देखिए तीन के पहाड़ा में तीन है एक बार में, और तीन के ही पहाड़ा में ये बारह है चार बार में, कट गया ना। देखिए तीन के पहाड़ा में तीन भी था, तीन के पहाड़ा में बारह भी था, तो तीन से ये दोनों संख्याएं कट गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है पाँच, यहाँ पर क्या है दस, तो पाँच और दस भी ये भी दोनों संख्याएं क्या है, पाँच के पहाड़ा में है। देखिए पाँच के पहाड़ा में पाँच है एक बार में, और पाँच के पहाड़ा में दस है दो बार में, कट गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है तीन, यहाँ पर क्या है चार, तो तीन और चार ये दोनों संख्या कभी भी आपस में नहीं कट सकता है, क्योंकि तीन और चार ये दोनों संख्या किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में नहीं है, तो ये जो है नहीं कटेगा। दो से तीन भी नहीं कटेगा, क्योंकि ये भी दोनों संख्याएं किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में नहीं है, तो ये भी नहीं कटेगा। देखिए मान लीजिए कि हम दो से कटाते हैं तो दो के पहाड़ा में दो है एक बार में, लेकिन दो के पहाड़ा में तीन कभी भी नहीं आएगा, इसीलिए दो और तीन आपस में नहीं कट सकता है। ठीक उसी तरीका से चार और तीन को कटाएंगे तो चार और तीन भी ना सिर्फ दो के पहाड़ा में चार आएगा और चार के पहाड़ा में भी चार आएगा, लेकिन दो या चार के पहाड़ा में ये तीन नहीं आ सकता है। तो दोनों संख्या अगर किसी भी एक संख्या के पहाड़ा में आएगा तभी कटाएंगे, अन्यथा नहीं कटाएंगे, तो इसीलिए इसको नहीं कटाएंगे। अब देखिए क्या हो गया, अब कटने के बाद क्या करेंगे, गुना करेंगे, जो भी कटने वाला रहेगा कटा देंगे, उसके बाद क्या करेंगे, गुना। देखिए यहाँ पर आपका एक है तो लिखेंगे एक, यहाँ पर भी आपका एक और यहाँ पर आपका तीन बच गया है। अब देखिए यहाँ पर बाटा में क्या है, तो बाटा में यहाँ पर आपका दो है, यहाँ पर आपका चार है और यहाँ पर आपका दस बच गया है। अब देखिए जस्ट इसके पहले क्या है, माइनस का चिन्ह है, दो बटा पाँच है और प्लस का चिन्ह है, यहाँ पर आपका चार बटा तीन दिया गया है। अब देखिए सिंपल से सबसे पहले इसको फिर से लिख लेते हैं, चार बटा तीन प्लस दो बटा पाँच माइनस, अब देखिए वन का गुना करेंगे वन में तो वन होगा, वन का गुना करेंगे थ्री में तो आपका थ्री होगा। और देखिए दो का गुना करेंगे चार में तो दो चौका आठ, और आठ का गुना करेंगे दस में तो आठ दहिया आपका हो जाएगा यहाँ पर अस्सी, अस्सी हो गया। अब देखिए सिंपल सा आपको क्या करना है, चार बटा तीन में जोड़ना है दो बटा पाँच, यानी पहले भिन्न में जोड़ना है दूसरा भिन्न और घटा देना है तीसरा भिन्न। तो जब जोड़ और घटाव रहे तो यहाँ पर आप बोडमास नियम का यूज नहीं भी करेंगे ना, तब भी आपका सही आंसर आएगा सॉल्व करने के पश्चात। तो देखिए यहाँ पर हम क्या करेंगे, इन दोनों को एक साथ सॉल्व करेंगे। तो देखिए नियम क्या होता है कि देखिए इस बाटा के नीचे यहाँ पर क्या है तीन, और इसके बटे नीचे क्या है पाँच, और इसके बटे नीचे क्या है अस्सी। तो तीन, पाँच और अस्सी का सबसे पहले हमको एलसीएम यानी लघुत्तम समापवर्तक निकालना होगा। तो यहाँ पर देखिए जब तीन कमा पाँच कमा अस्सी का एलसीएम निकालेंगे ना, तो एलसीएम का भी नियम होता है कि देखिए कम संख्या से कटाने का प्रयास करना होता है और इन संख्याओं में से कम से कम दो संख्या पूरा पूरी कटना चाहिए। तो देखिए अगर हम यहाँ पर दो से कटाएंगे तो दो के पहाड़े में तीन नहीं है, दो के पहाड़े में पाँच नहीं है, तो तीन और पाँच तो नहीं कटेगा, लेकिन दो के पहाड़ा से अस्सी कट जाएगा। देखिए दो चौका होता है आठ और यह जीरो उतर जाएगा, यानी चालीस दूनी की आपका अस्सी हो जाएगा। तो केवल दो से एक संख्या कट रहा है, ये दोनों संख्या ही नहीं कट रहा है। अगर हम तीन से कटाएंगे तो तीन के पहाड़ा में तीन है एक बार में, तीन के पहाड़ा में पाँच और तीन के पहाड़ा में अस्सी नहीं है, चूँकि केवल तीन के पहाड़ा में तीन ही है, समझ रहे हैं ना, पाँच और अस्सी नहीं है। तो यहाँ पर क्या है पाँच है, तो यदि हम इसको पाँच से कटाएंगे ना तो देखिए पाँच से कटेगा इसमें से दो संख्या। देखिए पाँच से कटाएंगे, देखिए पाँच के पहाड़ा में तीन नहीं है तो इसको जे कहते हैं उतारेंगे, कम है तो कमा। पाँच के पहाड़ा में पाँच है, एक बार में पाँच है कम पाँच कम है तो कमा। पाँच के पहाड़ा में अस्सी है सोलह बार में, चूँकि सोलह पंजे होता है अस्सी। देखिए यहाँ पर पाँच के पहाड़ा में सोलह बार में अस्सी आ गया। अब देखिए यहाँ पर क्या है तीन एक और सोलह, जो कि कभी भी किसी भी एक संख्या से तीन और सोलह नहीं कट सकता है, चूँकि एक से तो कटाएंगे नहीं, चूँकि एक से कटाएंगे तो एक से कटाने का कोई फ़ायदा नहीं होता है, वापस से यही संख्या हमारे यहाँ पर आ जाएगा एक से कटाएंगे तो, लेकिन एक से नहीं कटाया जाता है। उससे बड़ा क्या है दो तीन चार पाँच, यानी एक के अलावा किसी भी संख्या से आप इसको कटा सकते हैं। तो एक के अलावा किसी भी संख्या से इनमें से कोई भी दो संख्या एक साथ नहीं कटेगा, तो इसको हम नहीं कटाएंगे। अब एलसीएम निकालने के लिए क्या करेंगे, गुना करेंगे। देखिए यहाँ पर क्या है आपका पाँच है, यहाँ पर आपका क्या है तीन है। एक को गुना में नहीं लिखते हैं क्योंकि एक से किसी भी संख्या में गुना करने पर वापस से वही संख्या आएगा जिसमें हम एक से गुना करेंगे, इसीलिए गुना में एक नहीं लिखते हैं। यहाँ पर क्या है आपका सोलह बच गया।
अब देखिए यहाँ पर क्या है, पाँच गुना करेंगे तीन में तो पाँच तीन हो जाएगा पंद्रह और ये गुना में आपका हो जाएगा सोलह। अब देखिए सिंपल सा पंद्रह गुना करना है सोलह में, तो देखिए सोलह गुना करेंगे पाँच में तो सोलह पंजे अस्सी का जीरो आपका हासिल हो जाएगा आठ। फिर सोलह गुना करेंगे वन में तो सोलह कम सोलह और सोलह में आठ हासिल जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा यहाँ पर चौबीस, यानी दो सौ चालीस इसका एलसीएम जो है हमारा आ गया। तो देखिए करना क्या है, सिंपल सा, जितना बड़ा क्वेश्चन है ना उतना बड़ा सबसे पहले आपको एक लाइन खींच लेना है। अब देखिए तीन पाँच और अस्सी का जो एलसीएम दो सौ चालीस आया है ना उसको बीचों बीच नीचे यहाँ पर लिख देंगे। अब देखिए इसके बाद क्या करना है, देखिए तीन पाँच और अस्सी का एलसीएम हमारा दो सौ चालीस हो गया। अब आगे क्या करेंगे, इसी तीन से इस दो सौ चालीस में क्या करेंगे, भाग करेंगे और जो भी भागफल आएगा उसका गुना तीन के ऊपर वाला नंबर में करके हम यहाँ पर लिखेंगे, समझ रहे हैं ना। तो जब तीन से भाग करेंगे दो सौ चालीस में तो तीन आठ एक होता है चौबीस, जीरो होता जाएगा यानी अस्सी भागफल आएगा आपका। तीन से भाग करेंगे इसमें तो आपका भागफल आएगा अस्सी और अस्सी का गुना करेंगे चार में तो आपका हो जाएगा यहाँ पर तीन सौ बीस, प्लस है तो प्लस। और देखिए फिर पाँच से भाग करेंगे आपको यहाँ पर दो सौ चालीस में, तो, तो यदि पाँच से भाग करेंगे दो सौ चालीस में ना तो आपका भागफल अड़तालीस आएगा और उस अड़तालीस का गुना करेंगे दो में तो आपका यहाँ पर छियानवे हो जाएगा। माइनस का चिन्ह है तो माइनस का चिन्ह लगाना है। अब देखिए सिंपल सा अस्सी से भाग करेंगे आपको दो सौ चालीस में तो आठ तरीका होता है चौबीस, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा यानी तीन आएगा भागफल। उस तीन का गुना करेंगे इस तीन में तो आपका हो जाएगा नौ, नौ हो गया। अब देखिए सिंपल सा करना क्या है, यहाँ पर तीन सौ बीस के पहले कोई भी चिन्ह नहीं है ना, तो किसी भी संख्या के पहले कोई भी चिन्ह नहीं है तो समझिए क्या वो प्लस में है। तो देखिए ये संख्या जो है प्लस में है और छियानवे भी क्या है प्लस में है। तो जब दोनों संख्याएं प्लस में तो सबसे पहले इन दोनों को जोड़ेंगे। तो देखिए छः में जीरो जोड़ेंगे तो आपका हो जाएगा छः, नौ में दो जोड़ेंगे तो ग्यारह का एक हासिल एक और तीन में एक हासिल जोड़ेंगे तो चार, और माइनस क्या है यहाँ पर नौ और बाटा में क्या है दो सौ चालीस है तो दो सौ चालीस लिख देंगे। अब देखिए सिंपल सा आपको चार सौ सोलह में से माइनस करना है नौ, तो देखिए नौ इसमें से माइनस करना है किसमें से, सोलह में से नौ माइनस कर देंगे तो देखिए यहाँ पर हो जाएगा आपका सात और ये जो है ना यहाँ पर जीरो और यहाँ पर आपका चार हो जाएगा। और बाटा में क्या है दो सौ चालीस, तो बाटा में दो सौ चालीस लिख देंगे और यही इस क्वेश्चन का फाइनल आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो के माध्यम से आपको बोडमास नियम का यूज कैसे करते हैं आपको प्रॉपर क्वेश्चन के साथ मैंने समझा दिया है। तो अगर यह वीडियो अच्छा लगा हो, इस वीडियो के माध्यम से आपने कुछ भी सीखा हो तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और इस चैनल पर पहले बने तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।